Everyone welcome to Complex Engineering. तो अभी हम लोग बात करने वाले three phase inverter with 120 degree mode of conduction. तो यहाँ पर जो Conduction Mode होगा वो होगा 120 डिग्री। इससे पहले हमने जो inverter के बारे में जो बात किया था वो 180 डिग्री मोड पर ऑपरेट हो रहा था, मगर यहाँ पर ये जो inverter है वो 120 डिग्री मोड पर ऑपरेट होता है। लास्ट लेक्चर में हमने ये डिस्कस किया था, जब हम लोग वो inverter को ऑपरेट कर रहे होते हैं 180 डिग्री Conduction Mode वाले inverter को जब हम लोग ऑपरेट कर रहे होते हैं तो एक पर्टिकुलर एंगल मिलता है, वो पर्टिकुलर एंगल पर कोई एक पर्टिकुलर जो थायरिस्टर होता है वो टर्न ऑन होता है और एक कोई पर्टिकुलर थायरिस्टर टर्न ऑफ होता है। तो इसके वजह से होता क्या है, शॉर्ट सर्किट होने के चांसेस होते हैं और ये एक ड्रॉबैक होता है 180 डिग्री Conduction Mode का। तो यही रीज़न की वजह से यहाँ पर हम लोग कंसिडर करते हैं Three Phase inverter with 120 degree Conduction Mode. तो यहाँ पर अगर आप देखो, और ये एकदम सिंपल है इसका working principle in comparison with the last inverter which was quite difficult and complex to understand. तो यहाँ पर ये जो सर्किटरी आपको जो मिलेंगी वो आपको कुछ इस तरीके से मिलेंगी। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आपको छः थायरिस्टर्स मिलेंगे। यहाँ पर ये टी वन थायरिस्टर, यहाँ पर ये T two thyristor, T three thyristor, T four thyristor, T five thyristor, T six thyristor. यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें होगा क्या, और यहाँ पर हमने डॉटेड बॉक्स में जो लोड जो कंसिडर किया वो कौन सा लोड है, स्टार कनेक्टेड रेसिस्टिव लोड है। तो यहाँ पर अभी आप देखो, अगेन यहाँ पर आप ये टेबल को अगर कंसिडर करो तो यहाँ पर ये ज़ीरो डिग्री, ये सिक्सटी डिग्री, ये one twenty degree, one eighty, two forty, three hundred, three sixty, sixty degree, one twenty, one eighty, two forty, three hundred, three sixty degree. यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें 120 डिग्री Conduction Mode में हर एक जो इन्वर्ट, हर एक जो थायरिस्टर होता है वो 120 डिग्री तक के ऑपरेट करता है। जैसे कि यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ये जो टी वन जो थायरिस्टर है वो ज़ीरो डिग्री से 120 डिग्री तक के ऑपरेट कर रहा है। ज़ीरो डिग्री से 120 डिग्री तक के टी वन थायरिस्टर ऑपरेट कर रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखो सिमिलरली हर एक जो थायरिस्टर हो गए वो 120 डिग्री तक के ही ऑपरेट करेंगे। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ये ज़ीरो डिग्री से 60 डिग्री के बीच में कौन कौन सा थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है, टी वन थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है और टी सिक्स थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है। फिर उसके बाद अगर आप देखो 60 डिग्री से 120 डिग्री के बीच में कौन कौन सा थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है, टी वन थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है और टी टू थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है। सिमिलरली 120 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में टी थ्री और टी फोर कंडक्ट कर रहा है। 180 डिग्री से 240 डिग्री के बीच में टी फोर और टी थ्री कंडक्ट कर रहा है एंड सो ऑन। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अगेन आप इसका अगर वर्किंग प्रिंसिपल समझो तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग हम हम यहाँ पर इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है सिमिलरली छः मोड में डिवाइड किया होता है, मगर यहाँ पर हम लोग दो ही मोड को एकदम डिटेल में समझेंगे। बाकी के जो मोड है आप उसको सिमेट्रिकली कंसिडर करते जाना। अगर हम लोग बाकी के मोड को भी अगर हम लोग समझते बैठेंगे तो ये जो वीडियो है वो पाँच छः घंटे की बन जाएँगी। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, हम लोग दो मोड को एकदम डिटेल में समझेंगे, बाकी के जो मोड्स है आप उसको सिमेट्री से समझते जाना, एकदम सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पर अगर आप देखो, यहाँ पर अगर आप देखो, सबसे पहला होगा क्या, ज़ीरो डिग्री से सिक्सटी डिग्री के बीच में। टी वन कंडक्ट करेगा, टी सिक्स कंडक्ट करेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखो, ये टी वन थायरिस्टर कंडक्ट करेगा और ये टी सिक्स थायरिस्टर कंडक्ट करेगा। तो यहाँ पर जब ये टी वन थायरिस्टर कंडक्ट करेगा और जब ये टी सिक्स थायरिस्टर कंडक्ट करेगा तो यहाँ पर ये दोनों जो स्विचेस हो गए क्लोज हो गए, क्योंकि हमें पता है thyristor is nothing but it is a switch. तो यहाँ पर ये टी वन और ये जो टी टू हो गए क्लोज स्विच हो गए, बाकी के सब ओपन स्विच हो गए। तो यहाँ पर अगर हम लोग इसको क्लोज स्विच से समझे तो यहाँ पर हमने कुछ इस तरीके से क्लोज स्विच से समझा। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला, यहाँ पर ये जो टी वन थायरिस्टर और जो टी टी सिक्स जो थायरिस्टर है, यही कंडक्ट करेंगे। तो ये दोनों को ही हम लोग कंसिडर करते हैं एज अ स्विच। तो यहाँ पर ये टी वन थायरिस्टर और यहाँ पर ये टी सिक्स थायरिस्टर हमने कंसिडर कर लिया। बाकी की दो जो थायरिस्टर है वो ऑफ स्टेट में रहेंगे और यहाँ पर जो दो थायरिस्टर लगे थे, मतलब ये जो टी फाइव थायरिस्टर और टी टू थायरिस्टर ये कंडक्ट नहीं कर रहे, तो इसको हमने यहाँ पर कंसिडर नहीं किया। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें करंट किस तरीके से फ्लो होगा, सर्किट बहुत हद तक के सिंपल हो गई है। करंट किस तरीके से फ्लो होगा, जो करंट है वो यहाँ से कुछ इस तरीके से फ्लो करेगा, करंट यहाँ से फ्लो करेगा, फिर उसके बाद जो करंट है वो यहाँ से फ्लो करेगा और जो करंट है वो ए फेज़ के थ्रू फ्लो करेगा। फिर उसके बाद जो करंट है वो ये बी फेज़ के थ्रू फ्लो करेगा, यहाँ पर ये ए फेज़, यहाँ पर ये बी फेज़ और यहाँ पर ये सी फेज़। तो जो करंट है वो यहाँ पर ए फेज़ के थ्रू फ्लो करेगा। फिर उसके बाद जो करंट है वो बी फेज़ के थ्रू फ्लो करेगा, करंट यहाँ से फ्लो करेगा। फिर उसके बाद जो करंट है वो यहाँ से फ्लो करेगा ये वाले थायरिस्टर के थ्रू। फिर उसके बाद जो करंट है यहाँ पर आके नेगेटिव टर्मिनल पर आके टर्मिनेट हो जाएगा। मतलब कुछ इस तरीके से करंट का फ्लो होगा। तो यहाँ पर अभी आप देखो जो करंट है वो कौन कौन से फेज़ के थ्रू फ्लो कर रहा है, ए फेज़ के थ्रू फ्लो कर रहा है, बी फेज़ के थ्रू फ्लो कर रहा है। क्या सी फेज़ के थ्रू करंट फ्लो कर रहा है क्या? ऑब्वियसली जो सी फेस है इसके थ्रू करंट फ्लो नहीं कर रहा। सी फेज़ के थ्रू करंट फ्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब जो वोल्टेज होगा सी फेज़ के अक्रॉस, मतलब जो वी सी ओ जो वोल्टेज होगा, लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज जो होगा वी सी ओ, वो क्या होगा, वो हो जाएगा ज़ीरो। सिमिलरली अगर आप देखो वी ए ओ वोल्टेज और वी बी ओ जो वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो आपको नॉन ज़ीरो मिलेगा। तो यहाँ पर अगेन हम लोग देखें, यहाँ पर हमने वेव फॉर्म कंसिडर किया है, लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज के लिए हमने वेव फॉर्म कंसिडर किया है, वोल्टेज अक्रॉस ए ओ और ये वोल्टेज अक्रॉस बी ओ और यहाँ पर ये वोल्टेज अक्रॉस सी ओ। यहाँ पर आप देखो ये जो ए और ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा तो वोल्टेज अक्रॉस ए ओ, उसके लिए ये वाली वेव फॉर्म। यहाँ पर ये सी और यहाँ पर ये ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वोल्टेज अक्रॉस सी ओ यहाँ पर, और उसके लिए ये वाली वेव फॉर्म। यहाँ पर ये बी और ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वोल्टेज अक्रॉस बी ओ, उसके लिए ये वाली वेव फॉर्म हमने कंसिडर किया। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अभी अगर हम लोग इसको यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, इसके अगर हम लोग इक्विवेलेंट सर्किट अगर कंसिडर कर ले तो इक्विवेलेंट सर्किट हमें कैसा मिलेगी, यहाँ पर बहुत अच्छे क्लियर है कि दोनों जो रेसिस्टेंसेस है वो सीरीज़ में लगे। यहाँ पर ये वाली जो फेस है और ये जो फेस बी है वो सीरीज़ में, तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं फेस ए और यहाँ पर ये न्यूट्रल पॉइंट और यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया फेस बी, और ये जो सप्लाई वोल्टेज है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया। यहाँ पर ये न्यूट्रल पॉइंट, यहाँ पर वोल्टेज जो होगा ए और ओ के अक्रॉस वो क्या होगा, वो होगा वी एस बाई टू, और जो वोल्टेज होगा ओ और बी के अक्रॉस वो क्या होगा, वो होगा वी एस बाई टू। मगर बी और ओ के अक्रॉस उल्टा वोल्टेज कंसिडर करें तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा minus V S by two.
यहाँ पर ये जो हम लोग जो प्रोसीजर जो कंसिडर कर रहे हैं, पूरा जो हम लोग जो स्टेप जो कंसिडर कर रहे हैं, मोड वन और मोड टू के लिए कंसिडर करेंगे, बाकी के मोड्स के लिए हम लोग कंसिडर नहीं करेंगे। तो यहाँ पर ये ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो है V S by two, O B के across voltage V S by two, B O के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो है minus V S by two. तो जो वेव फॉर्म है वो आपको कुछ इस तरीके से मिलेंगी। यहाँ पर ये वेव फॉर्म हमने कंसिडर किया है for the voltage across A O. तो यहाँ पर ये हम लोग मोड नंबर वन कंसिडर कर रहे हैं, मोड नंबर वन ज़ीरो से सिक्सटी डिग्री के बीच में, सिक्सटी डिग्री से one twenty degree mode number two, one twenty degree से वन एटी डिग्री के बीच में mode number three, one eighty से two forty mode number four, two forty से three hundred mode number five, three hundred से six hundred mode number six आपको मिलेगा। तो यहाँ पर अभी आप देखो हम लोग मोड नंबर वन कंसिडर कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर ये जो ए ओ के अक्रॉस हमें जो वोल्टेज जो मिल रहा है वो हमें कितना मिल रहा है, वी एस बाई टू मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देखो जो वी एस बाई टू जो वोल्टेज है वो आपको समवेयर अराउंड ये वाले पॉइंट पर मिलेगा जो कि कर्सर की टिप शो कर रही है। तो यहाँ पर हमने वोल्टेज कंसिडर कर लिया जो कि क्या है, V S by two. Similarly B A B O के अक्रॉस अगर आप वोल्टेज देखो तो आपको क्या मिलेगा, minus V S by two for the voltage across B O. तो यहाँ पर अगर आप देखो बी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिल रहा है वो आपको क्या मिल रहा है, minus V S by two. Similarly यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें सी ओ के अक्रॉस आपको जो वोल्टेज जो मिल रहा है वो आपको क्या मिल रहा है, जैसे कि हमने डिस्कस किया यहाँ पर ये जो सी ओ के अक्रॉस हमें जो वोल्टेज जो मिल रहा है वो ज़ीरो मिल रहा है। इसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो क्या है, वो है ज़ीरो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर हमने शो कर दिया ज़ीरो वोल्टेज। अभी आ जाते हैं मोड नंबर टू पर। मोड नंबर टू कहाँ से कहाँ तक के, mode number two sixty degree से वन ट्वेंटी डिग्री के बीच में। तो मोड नंबर टू में कौन कौन कंडक्ट कर रहा है, टी वन थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है, टी टू थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखो टी वन थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है, तो यहाँ पर ये टी वन थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है और ये टी टू थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है। तो ये सर्किट को हम लोग सिंप्लीफाई करके कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर ये टी वन थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है और यहाँ पर ये टी टू थायरिस्टर कंडक्ट कर रहा है। यहाँ पर आप देखो अभी करंट किस तरीके से फ्लो होने वाला है। यहाँ पर आप करंट का फ्लो अगर देखो तो जो करंट है कुछ इस तरीके से फ्लो होगा। जो करंट है वो यहाँ से कुछ इस तरीके से फ्लो होगा, फिर जो करंट है वो यहाँ से फ्लो होगा टी वन थायरिस्टर के थ्रू, फिर उसके बाद जो करंट है वो ये वाली फेज़ के थ्रू फ्लो होगा, यहाँ से कुछ इस तरीके से फ्लो होगा करंट, करंट यहाँ से कुछ इस तरीके से फ्लो होगा। फिर उसके बाद जो करंट है सी फेज़ के थ्रू फ्लो होगा, सी फेज़ के थ्रू फ्लो होगा, यहाँ से करंट फ्लो होगा। फिर जो करंट है वो यहाँ से फ्लो होगा, फिर जो करंट है वो टी टू थायरिस्टर के थ्रू फ्लो होगा, फिर जो करंट है वो नेगेटिव टर्मिनल पर आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से करंट का फ्लो होगा। सिमिलरली इसके लिए आप इक्विवेलेंट सर्किट अगर कंसिडर करो तो यहाँ पर ये जो ए और जो सी है वो सीरीज़ में कनेक्टेड है। तो यहाँ पर ये ए ओ और सी ओ सी, यहाँ पर ये ए ओ ओ सी सीरीज़ में जाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं ए ओ ओ सी सीरीज़ में लगे। तो यहाँ पर ये जो वोल्टेज होगा ए ओ के अक्रॉस वो क्या होगा, वो होगा V S by two. Voltage across O और सी वो भी क्या होगा, वी एस बाई टू होगा। तो यहाँ पर आप देखो ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिल रहा है वो आपको मिल रहा है V S by two. O C के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिल रहा है वो भी आपको मिल रहा है V S by two. C O के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो ये वोल्टेज का अपोजिट होगा, तो minus V S by two.
बी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज मिलेगा आपको, वो आपको मिलेगा ज़ीरो वोल्ट। क्योंकि आप देखो यहाँ पर ये जो, ये वाली जो फेस है बी फेस, इसके थ्रू तो कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पर ये आगे जाके ओपन सर्किट है। तो यहाँ पर आप देखो ओ बी के थ्रू कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा, तो जो वोल्टेज होगा ओ बी के अक्रॉस मतलब बी ओ के अक्रॉस वो कितना रहेगा, वो ज़ीरो वोल्ट रहेगा। तो यहाँ पर अभी आप देखो ये हमने कंसिडर किया था मोड नंबर टू के लिए ही हमने line to neutral voltage consider किया है। तो ए ओ के अक्रॉस वोल्टेज हमें कितना मिल रहा है, वी एस बाई टू मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देखो ए ओ के across voltage V S by two मतलब ये सेम वोल्टेज होगा। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं V S by two voltage mode number two. और बी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज हमें जो मिल रहा था वो हमें कितना मिल रहा था, ज़ीरो वोल्ट मिल रहा था। तो बी ओ के अक्रॉस हमें जो वोल्टेज जो मिल रहा है हमें मिल रहा है ज़ीरो वोल्ट। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें बी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज हमें जो मिल रहा है हमें मिल रहा है zero volt. Similarly C O के अक्रॉस जो वोल्टेज हमें जो मिल रहा है, सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज जो मिल रहा है वो मिल रहा है minus V S by two. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज हमें जो मिल रहा है वो हमें कितना मिल रहा है, minus V S by two. तो यहाँ पर ये minus V S by two. तो यहाँ पर सिमिलरली अगर आप देखो आपको मिलेगा mode number three. Mode number three में कौन कंडक्ट करेगा, मोड नंबर थ्री सबसे पहला वन ट्वेंटी डिग्री से वन एटी डिग्री के बीच में। तो मोड नंबर थ्री में टी टू थायरिस्टर और जो mode, just wait for a second, हाँ तो यहाँ पर ये मोड नंबर थ्री जो कि वन ट्वेंटी डिग्री से वन एटी डिग्री के बीच में, मोड नंबर थ्री में टी टू थायरिस्टर और ये जो टी थ्री जो थायरिस्टर है वो कंडक्ट करेंगे। तो जब ये टी टू थायरिस्टर और टी थ्री थायरिस्टर कंडक्ट करेंगे और जब आप V A O voltage consider करोगे तो वी ए ओ वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो आपको कितना मिलेगा, आपको मिलेगा ज़ीरो वोल्ट। आपको सेम प्रोसीजर सेटिस्फाई करना है, आपको सेम स्टेप सेटिस्फाई करना है, मगर यहाँ पर हमने सेम स्टेप कंसिडर नहीं किया, अदरवाइज़ ये जो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाती। तो यहाँ पर आप देखो मैं आपको ये फिर से बता देता हूँ, अगेन 120 डिग्री से मोड नंबर थ्री जो कि 120 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में मोड नंबर थ्री है, टी टू और टी थ्री कंडक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखो यहाँ पर ये जो टी टू जो दिखाई दे रहा है, टी टू कंडक्ट कर रहा है और टी थ्री कंडक्ट कर रहा है। तो जो करंट है वो किस तरीके से फ्लो करेगा, करंट यहाँ से कुछ इस तरीके से फ्लो करेगा, टी थ्री के थ्रू फ्लो करेगा, यहाँ से कुछ इस तरीके से फ्लो करेगा, यहाँ से फ्लो करेगा, यहाँ से फ्लो करेगा, ये वाला पाथ फॉलो करेगा, वाला पाथ फॉलो करेगा, कुछ इस तरीके से फ्लो करेगा, टी टू के थ्रू फ्लो करेगा, फिर ये वाला पाथ फॉलो करते हुए करंट आके टर्मिनेट हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखो जो करंट है वो कौन कौन से फेज़ के थ्रू फ्लो कर रहा है, यहाँ पर ये बी और सी के थ्रू फ्लो कर रहा है। और यहाँ पर ये जो करंट है वो ये ए फेज़ के थ्रू फ्लो नहीं कर रहा मोड नंबर थ्री में, तो जो ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो ऑब्वियसली ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो आपको क्या मिला, ज़ीरो मिला। सिमिलरली बी ओ के अक्रॉस आपको जो वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो आपको मिलेगा V S by two. C O के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो आपको सेम मिलेगा जो कि होगा minus V S by two. फिर यहाँ पर मोड नंबर फोर आ जाता है, mode number four one eighty degree से टू फोर्टी डिग्री के बीच में। तो मोड नंबर फोर में टी थ्री और टी फोर कंडक्ट करता है। तो सिमिलरली जब टी थ्री और टी फोर कंडक्ट करेंगे तो ए ओ के अक्रॉस आपको जो वोल्टेज जो मिलेगा वो आपको क्या मिलेगा, मोड नंबर फोर में, मोड नंबर फोर में ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो होगा minus V S by two. और सिमिलरली बी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो अगेन आपको क्या मिलेगा, वी एस बाई टू मिलेगा। तो यहाँ पर ये V S by two.
सिमिलरली यहाँ पर अगर आप देखो सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा, वो ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर ये मोड नंबर फोर ख़त्म होता है। फिर अगेन कौन सा मोड आएगा, मोड नंबर फाइव आएगा। तो mode number five two forty degree से थ्री हंड्रेड डिग्री के बीच में टी फाइव थायरिस्टर और टी फोर थायरिस्टर कंडक्ट करेंगे। तो मोड नंबर फाइव में अगर आप देखो, मोड नंबर फाइव में ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो सेम होगा, जो कि होगा minus V S by two. B O के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा, वो ज़ीरो होगा। और सिमिलरली अगर आप देखो, सिमिलरली सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो आपको क्या मिलेगा, वी एस बाई टू। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं V S by two voltage हमें मिला, V S by two voltage. यहाँ पर आपको V S by two voltage मिला। तो यहाँ पर मोड नंबर फाइव आपका कंप्लीट होता है। फिर उसके बाद कौन सा मोड आएगा, मोड नंबर सिक्स आएगा। तो जो मोड नंबर सिक्स है वो थ्री हंड्रेड से थ्री सिक्सटी डिग्री के बीच में। तो मोड नंबर सिक्स में टी फाइव थायरिस्टर और जो टी सिक्स थायरिस्टर है वो कंडक्ट करेंगे। तो ए ओ ए ओ के अक्रॉस आपको जो आउटपुट वोल्टेज जो मिलेगा वो आपको मिलेगा ज़ीरो। बी ओ के अक्रॉस जो आउटपुट वोल्टेज होगा वो होगा minus V S by two. तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं minus V S by two. और सी ओ के अक्रॉस आपको जो आउटपुट वोल्टेज जो मिलेगा वो आपको मिलेगा plus V S by two. तो यहाँ पर ये plus V S by two. और अगेन अगर आप देखो यहाँ पर यहाँ पर ये मोड नंबर सिक्स आपको मिला थ्री हंड्रेड से थ्री सिक्सटी डिग्री के बीच में। फिर उसके बाद मोड नंबर वन रिपीट होगा और ये जो वेव फॉर्म होगी वो कुछ इस तरीके से रिपीट करते जाएँगे। यहाँ से आप देख सकते हो अगेन मोड नंबर वन कुछ इस तरीके से चालू हो जाता है और और ये जो वेव फॉर्म होगी वो रिपीट होते जाएँगी। तो यहाँ पर ये आपको जो वेव फॉर्म जो मिल रहा है वो किसके लिए मिल रही है वेव फॉर्म? ये जो वेव फॉर्म आपने जो कंसिडर किया लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज के लिए वेव फॉर्म आपने कंसिडर किया। ये जो वेव फॉर्म है वो किसके लिए? लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज के लिए। अभी हम लोग वेव फॉर्म कंसिडर कर लेते हैं किसके लिए? लाइन टू लाइन वोल्टेज के लिए वेव फॉर्म कंसिडर कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगेन आपको इक्वेशन के बारे में पता होना चाहिए, जो इक्वेशन हमने जो कंसिडर किया है wave form for line to line voltage, ये इक्वेशन के बारे में आपको पता होना चाहिए। वोल्टेज अक्रॉस ए बी ये बराबर में होगा voltage across A O minus voltage across B O. सबसे पहले लाइन टू लाइन वोल्टेज का मतलब क्या होता है इसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जो सी और ए के अक्रॉस वोल्टेज, ए और बी के अक्रॉस वोल्टेज, बी और सी के अक्रॉस जो वोल्टेज है उसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं line to line voltage. C और ए की, सी और ए के अक्रॉस वोल्टेज, सी और ए के अक्रॉस वोल्टेज, ए और बी के अक्रॉस वोल्टेज, बी और सी के अक्रॉस जो वोल्टेज होता है उसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं लाइन टू लाइन वोल्टेज। तो यहाँ पर आप देखो सी और ए के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वी सी ए, वो किसके बराबर में होगा, voltage across C O minus voltage across A O. तो यहाँ पर आप देखो यहाँ पर हमने वही लिखा है, जो वोल्टेज होगा सी ए, सी ए के अक्रॉस वो होगा voltage across C O minus voltage across A O. Similarly जो वोल्टेज होगा बी सी के अक्रॉस वो होगा voltage across B O minus voltage across C O. जो वोल्टेज होगा ए बी के अक्रॉस वो बराबर में होगा voltage across A O minus voltage across B O. तो यहाँ पर आप देखो अगेन यहाँ पर, यहाँ पर आपको ये जो ए ओ और ये जो बी ओ है, ए ओ के अक्रॉस वोल्टेज और बी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है इनकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी होगी। तो इनकी वैल्यू आपको कहाँ से मिलेंगी, इनकी जो वैल्यू आपको मिलेंगी ये वाले वेव फॉर्म के हेल्प से, ये जो लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज का जो वेव फॉर्म हमने जो कंसिडर किया है यहाँ से आपको मिलेंगी। तो मैं आपको एक दो बार बता देता हूँ, मोड नंबर वन के लिए मैं आपको बता देता हूँ, फिर बाकी का जो मोड होगा आप उसके लिए कंसिडर कर लेना। तो यहाँ पर ये mode number one, mode number two, mode number three, four और ये फाइव और यहाँ पर ये सिक्स।
यहाँ पर ये जो वोल्टेज है उसको हमने कंसिडर किया है for voltage across A B. यहाँ पर ये जो वेव फॉर्म है, सॉरी ये जो वेव फॉर्म हमने जो कंसिडर किया है ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा उसके लिए, और यहाँ पर ये जो वेव फॉर्म हमने जो कंसिडर किया है बी सी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा उसके लिए, और यहाँ पर ये जो वेव फॉर्म हमने जो कंसिडर किया है सी ए के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा उसके लिए। यहाँ पर आप देखो जो ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज है उसके लिए ये वाली वेव फॉर्म, बी सी के अक्रॉस जो वोल्टेज है, बी सी के अक्रॉस जो वोल्टेज है उसके लिए ये वाली वेव फॉर्म, सिमिलरली यहाँ पर ये सी ए के अक्रॉस जो वोल्टेज है उसके लिए ये वाली वेव फॉर्म हमने कंसिडर कर रखी है। तो ये वेव फॉर्म कैसा मिली इसी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, सबसे पहले हमें कंसिडर करना है वोल्टेज अक्रॉस ए बी, तो ये बराबर में होगा voltage across A O minus voltage across B O. तो ए ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो हमें कंसिडर करना है। तो ये जो लाइन, जो हमने जो लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज जो कंसिडर किया है इसमें हमें मोड नंबर वन कंसिडर करना है। तो ये mode number one, mode number one में यहाँ पर ये ए ओ के अक्रॉस हमें वोल्टेज देखना है जो कि है वी एस बाई टू। तो यहाँ पर आप देखो वी एस बाई टू, तो ये ए ओ की जगह क्या आ जाएगा वी एस बाई टू, तो यहाँ पर ये वी एस बाई टू। फिर ये जो माइनस साइन है उसको हमने यहाँ पर एज it is लिखा। अभी ये वोल्टेज हमें कंसिडर करना है बी ओ के अक्रॉस। तो अगेन आपको लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज वाली वेव फॉर्म कंसिडर करना है और आपको वोल्टेज ये वाली वेव फॉर्म कंसिडर करना है वोल्टेज अक्रॉस बी ओ, और मोड नंबर वन कंसिडर करना है। तो मोड नंबर वन में आपको जो वोल्टेज अक्रॉस बी ओ जो मिल रहा है वो मिल रहा है minus V S by two. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें minus V S by two, उसको हमने यहाँ पर लिखा minus V S by two, इसको अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे रिजल्ट में हमें मिल जाएगा वी एस। तो जो ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज हमें जो मिल रहा है मोड नंबर वन में वो हमें क्या मिल रहा है, वी एस मिल रहा है। सिमिलरली अगर हम लोग देखें बी सी के अक्रॉस वोल्टेज कंसिडर करें तो बराबर में होगा voltage across B O. Voltage across B O हमने यहाँ पर कंसिडर किया था जो कि है minus V S by two, तो यहाँ पर ये minus V S by two. Voltage across C O, C O के अक्रॉस वोल्टेज हमें देखना है तो मोड नंबर वन हमें कंसिडर करना है लाइन टू न्यूट्रल वोल्टेज वाली वेव फॉर्म। तो यहाँ पर ये मोड नंबर वन हमें कंसिडर करना है। सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो क्या है, वो है ज़ीरो मोड नंबर वन में। यहाँ पर आप देखो ये मोड नंबर वन हमने कंसिडर किया है, mode number one, mode number one में सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज हमें जो मिल रही है हमें मिल रही है ज़ीरो। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो सी ओ के अक्रॉस हमें जो वोल्टेज जो मिल रही है वो हमें क्या मिल रही है, ज़ीरो मिल रही है। सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो है ज़ीरो, तो यहाँ पर ये ज़ीरो कैलकुलेट करेंगे minus V S by two, तो जो बी सी के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो है minus V S by two. C A के अक्रॉस वोल्टेज कंसिडर करना है जो कि बराबर में voltage across C O, C O के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो क्या है, वो है ज़ीरो, जैसे कि हमने यहाँ पर कैलकुलेट किया था ज़ीरो। सी ओ के अक्रॉस वोल्टेज ज़ीरो है, तो यहाँ पर भी सी ओ के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो ज़ीरो है, तो यहाँ पर ये ज़ीरो माइनस साइन हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया voltage across A O. Voltage across A O हमें कितना मिला था वी एस बाई टू, तो यहाँ पर ये वी एस बाई टू, इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो हमें मिल जाएगा minus V S by two. तो आपको क्या मिल गया, आपको मिल गया minus V S by two. तो सी ए के अक्रॉस आपको जो वोल्टेज आपको जो मिला वो आपको क्या मिल गया, वी एस बाई टू मिल गया।
तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अभी आप देखो मोड नंबर वन तो यहाँ पर ये mode number one mode number one में ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो कितना है? वी एस है। तो यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया V S mode number one में बी सी के अक्रॉस वोल्टेज कितना है? Minus V S by two यहाँ पर हम लोग देखें हमें मिल गया minus V S by two similarly mode number one C A के अक्रॉस वोल्टेज कितना है? Minus V S by two तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमें क्या मिल गया? हमें मिल गया minus V S by two similarly यहाँ पर अगर आप देखो मोड नंबर टू आपको कंसिडर करना है। अगेन ये जो सेम जो स्टेप है, ये हमने यहाँ पर जो किया सेम आपको वही करना है। तो जब आप मोड नंबर टू के लिए आप वोल्टेजेस कैलकुलेट करोगे तो जो ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो होगा वी एस बाई टू तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें V S by two voltage हमें मिल गया। सिमिलरली बी सी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो भी होगा वी एस बाई टू तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें हमें कुछ इस तरीके से V S by two voltage मिल गया। सिमिलरली सी ए के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा? वो होगा माइनस वी एस तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें सी ए के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो हमें क्या मिल गया? हमें मिल गया माइनस वी एस हमें माइनस वी एस वोल्टेज मिल गया। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें मोड नंबर थ्री तो जब आप मोड नंबर थ्री कंसिडर करोगे और जब आप कुछ इस तरीके से कैलकुलेशन करोगे, जब आप कुछ इस तरीके से कैलकुलेशन करोगे तो होगा क्या? मोड नंबर थ्री में, मोड नंबर थ्री में ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो होगा minus V S by two B C के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो होगा वी एस फिर उसके बाद at the same time at the same time C A के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा? वो होगा minus V S by two यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं minus V S by two फिर उसके बाद अगेन आपको मोड नंबर फोर मिलेगा। मोड नंबर फोर में फोर में ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा? वो होगा माइनस वी एस जिसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। बी सी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो होगा V S by two C A के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो होगा plus V S by two तो plus V S by two हमें यहाँ पर मिलेगा। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें, आपको मिलेगा mode number five mode number five में ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा? वो होगा minus V S by two decrease कर जाएगा वोल्टेज, यहाँ पर वोल्टेज था माइनस वी एस, यहाँ पर आपको वोल्टेज मिल जाएगा minus V S by two. फिर उसके बाद अगर आप देखो minus V S by two, similarly यहाँ पर आप देखो अभी आपको यहाँ पर जो वोल्टेज जो मिलेगा बी सी के अक्रॉस वो भी आपको मिलेगा minus V S by two और सी ए के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो आपको मिलेगा वी एस। फिर again mode number six, mode number six में क्या होगा? मोड नंबर सिक्स में ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो आपको मिलेगा V S by two, B C के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो मिलेगा minus V S, C A के अक्रॉस जो वोल्टेज आपको जो मिलेगा वो आपको मिलेगा V S by two. Mode number six यहाँ पर कंप्लीट हुआ, फिर again mode number one repeat होगा और यहाँ पर ये जो वेव फॉर्म होगी वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर रिपीट होते जाएंगी। तो यहाँ पर हमने जो वेव फॉर्म जो कंसिडर किया वो किसके लिए, ये वेव फॉर्म हमने कंसिडर कर लिया लाइन टू लाइन वोल्टेज के लिए।